तो आइए आज के इस वीडियो में आप लोगों को poshan pakhwara 2023 जो आप लोग गतिविधि अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पे कर रहे हैं उसको हम लोग poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे कैसे अपलोड करेंगे, poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे जो यूज़र आईडी पासवर्ड है वो कहाँ से प्राप्त होगा, और जैसे कि हम लोग जो एक्टिविटी अपलोड करते हैं तो उसको हम लोग कैसे देख पाएंगे, कौन-कौन सा जो एक्टिविटी है हमने अपलोड किया है, सभी की जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो को आप लोग कम्प्लीटली ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आप लोग हर रोज़ की जो भी एक्टिविटी है वो poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे अपलोड कर पाएँ। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए, आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाते हैं और आपको बताएंगे किस प्रकार से आप लोग हर रोज़ की जो एक्टिविटी है उसको अपलोड कर पाएंगे। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि हम लोग poshan abhiyan का जो डैशबोर्ड है उसको क्रोम ब्राउज़र से भी जाके वहाँ पे हम लोग जो एक्टिविटी है उसको भर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली प्ले स्टोर में आएंगे और प्ले स्टोर में आने के बाद आप यहाँ पे सर्च करेंगे poshan abhiyan जन आंदोलन। तो इस प्रकार से जो आप लोगों का एक ऐप है वो खुल के आ जाएगा। तो आप लोग सिंपली इस ऐप को डाउनलोड कर लेंगे। तो आपको क्रोम ब्राउज़र या गूगल पे जाके सर्च करके वहाँ पे आप लोगों को एक्टिविटी भरने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप लोग डायरेक्टली यहाँ से इस ऐप के माध्यम से आप लोग अपना जो एक्टिविटी है वो भर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे प्ले स्टोर में आके poshan abhiyan जन आंदोलन सर्च करके आप लोगों को ओपन कर लेना है और इसको आप लोगों को इंस्टॉल कर लेना है। हमने यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो हम लोग सिंपली यहीं से इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ यहाँ पे परमिशन मांगेगा, उसको आप लोग अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग जो थ्री डॉट देख रहे हैं, इस थ्री डॉट पे आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाटा एंट्री का एक ऑप्शन आ जाता है, आप लोग इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि एक नया डैशबोर्ड खुल के आ चुका है। इस प्रकार से लॉगिन पेज जो है यहाँ पे खुल के आ चुका है। अब आप लोगों को यहाँ पे सिंपली यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है, तो वो आप लोग कैसे डालेंगे, तो जैसे कि यहाँ पे लॉगिन आईडी और पासवर्ड आप लोगों को ऑफिस से मिला होगा तो आप लोग वहाँ पे अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालेंगे। अगर नहीं मिला है तो आप लोग ऑफिस में संपर्क करेंगे तो आपको वहाँ से लॉगिन आईडी और पासवर्ड दे दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपने पहले से इस पर काम किया होगा तो आपका जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगा वो सेव होगा। तो आप लोग इस प्रकार से उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे लॉगिन आईडी पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। जैसे कि एक प्रखंड में जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र चलते हैं उसका एक ही लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी मिलेगा तो आपको सिंपली इस प्रकार से लिखना है M O W N C D. उसके बाद यहाँ पे छः अंकों का कोड दिया जाएगा, वो कोड आपको यहाँ पे डाल देना है और जो यहाँ पे डालेंगे वही सेम टू सेम आपको पासवर्ड में भी डाल देना है। ठीक है, डालने के बाद आप रिमेंबर मी पे क्लिक करेंगे तो जब भी आप इस पे आएंगे तो आपका जो पासवर्ड है वो सेव हो जाएगा। आप डायरेक्टली यहाँ से इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लॉगिन कर लेते हैं।
लॉगिन जैसे ही करेंगे तो इस प्रकार से एक और पेज खुल के आ जाएगा, जहां पे आपको एक्टिविटी भरने का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जिस पे भी आप लोग स्टार मार्क देखेंगे वो मैंडेटरी है, उसको फिल करना ज़रूरी है। और यहाँ पे आप लोग poshan pakhwara देख पाएंगे कि poshan pakhwara ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हुआ रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे थीम आपको सिलेक्ट करना है कि किस थीम के तहत आप लोग जो गतिविधि है अपलोड करना चाह रहे हैं, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है थीम वाले पे। जैसे ही थीम वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो भी थीम है वो खुल के आ जाएगा। जैसे कि मान लीजिए स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम ही आप लोग कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे स्वस्थ बालक बालिका वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपका जो ऑर्गेनाइज़र है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल रहेगा। आपको यहाँ पे लेवल में क्लिक करना है, या किस लेवल से आप लोग ये एक्टिविटी कर रहे हैं। तो आंगनवाड़ी सेंटर से हम लोग यहाँ पे एक्टिविटी कर रहे हैं तो ए डब्ल्यू सी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना आंगनवाड़ी सेंटर का जो कोड है उसको आप लोगों को सिलेक्ट करना है, यानी आपका जो आंगनबाड़ी केंद्र का नाम है वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे पूरे प्रखंड का नाम खुल के आ जाएगा। आप लोग यहाँ से देख के अपने आंगनबाड़ी का जो कोड है, जो आंगनबाड़ी केंद्र का नाम है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका आंगनबाड़ी कोड, आपका आंगनबाड़ी केंद्र का नाम और जो यूनिक कोड होता है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आपको उस प्रकार से यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आगे बढ़ना है, आपको एक्टिविटी पे क्लिक करना है। जैसे एक्टिविटी पे क्लिक करेंगे तो जो आपने थीम चुना है उस थीम के अंतर्गत आप कौन सा एक्टिविटी कर रहे हैं, यानी कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा हमने सिलेक्ट किया है, तो उसमें आप लोगों को देखना है कि आप कौन सा एक्टिविटी कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे हम हम growth measurement of children measured for height and weight, जैसे कि हम लोग बच्चों का हाइट एंड वेट मापेंगे, उसका जो एक्टिविटी हम लोग कर रहे हैं तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। आप अपने हिसाब से जो भी एक्टिविटी करेंगे उस पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको क्लिक कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे फ्रॉम डेट आपको सिलेक्ट करना है कि किस डेट को आपने यहाँ पे ये एक्टिविटी किया है। तो जो भी डेट में आप लोग करेंगे उसका डेट यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे। पीछे का भी डेट आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आ, कब से कब तक आप लोग ये एक्टिविटी किए हैं उसका डेट आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि इस एक्टिविटी के दौरान कितने लोग मौजूद थे, बच्चे, धात्री महिला, गर्भवती महिला और जो अन्य पुरुष थे वो कितने लोग यहाँ पे उसकी एंट्री करनी है। जैसे एडल्ट में हम यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे हम 10 सेलेक्ट कर ले रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे फीमेल में देख लेना है कि फीमेल में कितने लोग वहाँ पे उपस्थित थे। तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से यहाँ पे संख्या भर लेनी है। बच्चे कितने थे तो वो यहाँ पे आपको डाल लेना है। उसके बाद यहाँ पे बच्चियों की संख्या भर लेनी है। जैसे कि यहाँ पे हम इस प्रकार से डाल लेते हैं। तो जितने लोगों को आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे टोटल आप लोगों को जो पार्टिसिपेट है वो दिखाएगा कि कितने लोगों की संख्या आपने इस चारों बॉक्स में डाली है। तो चारों बॉक्स को मिला के यहाँ पे आपका कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो यहाँ पे 48 आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको ब्राउज फाइल का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ से आप जो पिक्चर क्लिक किए हैं उसको यहाँ से अपलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपने गैलरी में चले जाएंगे और वहाँ से आप लोग जो भी एक्टिविटी के दौरान पिक्चर आपने खींचा है उसको यहाँ पे अपलोड कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना चाहें तो वो आप यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश में लिख सकते हैं। लिखने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो सबमिट का एक ऑप्शन दिख रहा है, सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो सबमिट करने के बाद जैसे कि यहाँ पे दिखा रहा है this activity participation data already exist on this interval, यानी कि हमने इसका जो एक्टिविटी है वो हमने डाल दिया है, इसलिए इस प्रकार से आप लोगों को मैसेज देखने को मिल रहा है। तो आप लोग यहाँ पे इस प्रकार से अगर कोई दूसरा एक्टिविटी है वो यहाँ पे आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए जो आप लोग एक्टिविटी कर चुके हैं उसको हम लोग कैसे देखेंगे उसके लिए आपको यहाँ पे बता देते हैं। फिर आपको क्या करना है कि एक्टिविटी देखने के लिए यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे व्यू एक्टिविटी पार्टिसिपेशन डाटा पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक और पेज खुल के आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद खुलने के बाद यहाँ पे आपको लेवल सेलेक्ट करना है कि किस लेवल से आप देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमने ए डब्ल्यू सी सेंटर को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे ए डब्ल्यू सी पे क्लिक करेंगे कि जो आपका आंगनबाड़ी केंद्र संख्या है, जो कोड है वो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे पूरे प्रखंड का जो आंगनबाड़ी केंद्र का नाम है, कोड है, वो सब आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। ए डब्ल्यू सी सिलेक्ट करने के बाद देख सकते हैं कि आज के डेट में हमने जो एक्टिविटी यहाँ पे किया है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रोथ मेजरमेंट का जो एक्टिविटी है, यानी स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा के अंतर्गत जो एक्टिविटी आती है उसको हमने आज यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। इसी वजह से वहाँ पे आप दोबारा एंट्री नहीं कर पा रहे थे। तो इस प्रकार से आप लोग अपना एंट्री चेक कर सकते हैं कि कौन सा एक्टिविटी हमने किया है, कौन सा नहीं किया है। पीछे वाले डेट में भी जाके आप अपना एक्टिविटी भर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो से कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी कि poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे कैसे हर रोज़ का जो एक्टिविटी है वो हम लोग अपलोड कर सकते हैं। अगर इस वीडियो से रिगार्डिंग आप लोगों के मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।